नमस्कार दोस्तों, तो देखिए इस वीडियो में बात करेंगे angel broking कंपनी के Q1 के नंबर्स के बारे में। कंपनी ने अभी नंबर्स पोस्ट कर दिए हैं। नंबर बहुत ही दमदार देखने को मिल रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे और साथ ही ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो मुनाफा तीन गुना बढ़ते हुए देखने को मिला है। इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर किया है पाँच रुपये पंद्रह पैसे का। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो देखिए angel broking की प्रेस रिलीज आप देख देख रहे हैं स्क्रीन पे। आज की डेट में नंबर्स इन्होंने पोस्ट किए, outcome of the board meeting held on July fifteenth two thousand twenty one. तो देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इंटरिम डिविडेंड की। इंटरिम डिविडेंड पाँच रुपये पंद्रह पैसे का कंपनी ने डिक्लेयर किया है। स्टॉक की फेस वैल्यू दस रुपये की है और रिकॉर्ड डेट मेंशन की है छब्बीस जुलाई, यानी छब्बीस जुलाई को रिकॉर्ड डेट है। छब्बीस जुलाई को जिसके डीमेट में एंजल के स्टॉक्स होंगे वो डिविडेंड के लिए एलिजिबल होंगे। इसके लिए दो दिन पहले कट ऑफ डेट मान लीजिए जो है चौबीस जुलाई को कट ऑफ डेट रहेगी, उससे एक दिन पहले जो है तेईस जुलाई या इससे पहले पहले जो लोग बाय करेंगे वो छब्बीस जुलाई तक होल्ड करेंगे, वो डिविडेंड के लिए एलिजिबल होंगे। ये चीज़ ध्यान में रखें आप। और साथ ही चौदह अगस्त या इससे पहले पहले डिविडेंड जो है आपको बैंक अकाउंट में सीधे आते हुए देखने को मिलेगा। आगे उन्होंने लिखा है कि उन्हीं को मिलेगा beneficial owners of the shares on Monday July twenty six two thousand twenty one, यानी छब्बीस जुलाई को जिसके डीमेट में शेयर्स होंगे वो एनरोलमेंट लिस्ट में आएंगे। देखिए अब कंपनी की बात कर लेते हैं कंसोलिडेटेड Q1 के नंबर्स के बारे में। सबसे पहले कंपेयर करेंगे पिछले क्वार्टर से। ये सारा अमाउंट मिलियन में इन्होंने शो किया हुआ है। मार्च 2021 से जून 2021 की आय को सबसे पहले कंपेयर करेंगे तो देखिए आय 418 करोड़ की तुलना में 474 करोड़ की आते हुए देखने को मिल रही है। आय बढ़ती हुई दिखी है। एक्सपेंसेस टैक्सेस छोड़ देंगे। अब सीधे बात करते हैं मुनाफे की, तो 101 करोड़ की तुलना में 121 करोड़ का मुनाफा कंपनी ने पोस्ट किया है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है करीब 20 करोड़। और पिछले साल से अब कंपेयर करते हैं, ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन करेंगे, जून 2020 से जून 2021 की आय को कंपेयर करेंगे तो आय यहाँ भी लगभग डबल होते हुए देखने को मिलेगी। 246 करोड़ की तुलना में 474 करोड़ की कंपनी ने आज जो है टोटल इनकम की है इस साल, तो आय में बढ़त है। साथ ही साथ एक्सपेंसेस टैक्सेस छोड़ देंगे। अब देखेंगे मुनाफा, तो जून 2020 के क्वार्टर में कंपनी ने 47 करोड़ का मुनाफा किया था, जो इस साल करीब बढ़कर 121 करोड़ आते हुए देखने को मिल रहा है, यानी तीन गुना तक का 300% तक का जंप कंपनी ने मुनाफे में साल दर साल आधार पर दिखाया है। नंबर काफ़ी बढ़िया कहे जाएंगे। अब बात कर लेते हैं जल्दी से ईपीएस के बारे में। पिछले क्वार्टर में साढ़े बारह परसेंट की ईपीएस थी, इस बार पौने पंद्रह साढ़े बारह रुपये की ईपीएस थी, जो कि इस क्वार्टर में पौने पंद्रह रुपये की ईपीएस आती हुई देखने को मिल रही है। लास्ट ईयर जून के क्वार्टर में साढ़े छः रुपये की ईपीएस थी, उसकी तुलना में करीब करीब पौने पंद्रह रुपये की ईपीएस कंपनी की, यानी ढाई गुना के आसपास का जंप ईपीएस में साल दर साल आधार पर देखने को मिल रहा है। आज के इंट्राडे के चार्ट की बात करें तो फ्लैट कारोबार स्टॉक ने किया है। आप देख सकते हैं मेंटेन की थी, एक सेकेंड, तेज़ी आज के दिन मेंटेन करते हुए स्टॉक देखने को मिला था, लेकिन मार्केट के सेकंड हाफ में लुढ़कते हुए देखने को मिला था। पाँच दिन की बात करें तो पंद्रह परसेंट तक के रिटर्न है। एक महीने में सत्ताईस परसेंट ज़्यादा स्टॉक चल चुका है। छः महीने में देखिए कमाल कर चुका है ये स्टॉक, कमाल धमाल किया है। और ईयर टिल डेट और एक साल का चार्ट आपको सेम ही देखने को मिलेगा। I mean जो है स्टॉक की लिस्टिंग एक साल पहले एक साल भी नहीं हुआ है। पाँच अक्टूबर 2020 को लिस्टिंग होते हुए देखने को मिली थी 275 के प्राइस पे। वहाँ से करीब करीब चार गुना ये स्टॉक आपको नहीं, लगभग तीन गुना से थोड़ा ज़्यादा स्टॉक होते हुए देखने को मिल चुका है। तो देखिए सबसे पहले बात करें वीकली चार्ट की, देखिए अक्टूबर के अक्टूबर से लेके लगभग अप्रैल, फरवरी, मार्च, अप्रैल तक स्टॉक जो है एक साइडवेज ट्रेड करते हुए देखने को मिला था, खास बढ़त नहीं दिखी थी। लेकिन अप्रैल के लास्ट से देखिए स्टॉक चलना स्टार्ट हुआ है और बहुत ही बढ़िया तेज़ी इसने दिखाई है, बहुत बढ़िया रिटर्न दिए हैं। अब बात करें डेली चार्ट की, तो डेली चार्ट पर भी ओवरऑल ट्रेंड इसका काफ़ी पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। स्टॉक का आज का हाई जो है वही इसका अगला टारगेट बनेगा, करीब करीब सवा ग्यारह ग्यारह सौ का, करीब ग्यारह हज़ार सॉरी ग्यारह सौ पच्चीस तक के टारगेट के लिए नेक्स्ट आप इसमें कल की डेट में या आने वाले एक दो दिनों में एक्सपेक्ट करिए ये टारगेट भी निकलेंगे। स्टॉक में अच्छी तेज़ी भी कल ही बन सकती है, परसों बन सकती है, लेकिन ये टारगेट आपको 1125 का ब्रेक करके साढ़े ग्यारह सौ से लेके पौने बारह सौ तक के टारगेट आने वाले दिनों में यहाँ देखने को मिल जाएंगे। नंबर काफ़ी शानदार है, इसलिए मार्केट को कोई भी समस्या नहीं है। मार्केट खूब प्रीमियम अच्छा खासा देता है स्टॉक्स को, जहाँ पे कंपनी ग्रोथ डिलीवर करती है। ग्रोथ से मतलब है मार्केट को केवल। तो जिन लोगों ने आईपीओ में ले रखा है तो भैया होल्ड करना है, आपकी लॉटरी अभी लगना है और बाकी इस स्टॉक में बहुत ऊपर जाएगा ये स्टॉक, जिस हिसाब से नंबर्स पोस्ट किए, जिस हिसाब से नई जनरेशन का जो है स्टॉक मार्केट के प्रति रुझान इतना ज़्यादा बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। पिछले एक से डेढ़ साल में इतने डीमैट अकाउंट खुले हैं जितने शायद इतिहास में कभी खुले नहीं होंगे। तो ये चीज़ आगे जाके और डेवलपमेंट इन स्टॉक को देगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।